सभी लोग हाथ जोड़ेंगे। जय बोलिए महावीर भगवान की जय, बोलिए अनंतानंत सिद्ध परमेष्टि भगवानों की जय, बोलिए आचार्य भगवान श्री मद भट्टारक शुभचंद्र जी महाराज की जय, बोलिए इस युग के प्रथमाचार्य श्री चारित्र चक्रवर्ती आचार्य भगवान श्री शांति सागर जी महान मुनिराज की जय, बोलिए श्री पांडव पुराण ग्रंथ की जय, बोलिए युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन इत्यादि सभी मोक्षगामी महापुरुषों की जय, बोलिए इस ग्रंथ के अनुवादकर्ता पंडित नंदलाल जी विशारद जी की जय, बोलिए आचार्य भगवान श्री विमल सागर जी महाराज की जय, बोलिए आचार्य भगवान श्री विद्यानंद जी महाराज की जय, बोलिए आचार्य भगवान श्री श्रुत सागर जी महाराज की जय, बोलिए आचार्य भगवान श्री प्रमुख सागर जी महाराज की जय, बोलिए मुनि श्री प्रणम्य सागर जी महाराज की जय, बोलिए मुनि श्री विहर्ष सागर जी महाराज की जय, बोलिए मुनि श्री अनुमान सागर जी महाराज की। सभी ज्ञानदानम गुरुकुल के छात्र छात्रा, अध्यापक महोदय, अध्यापिकाएं, सभी वरिष्ठ सदस्य, संस्थानम अभयदानम के सभी स्वयंसेवी साधर्मी बंधु, सभी अन्य श्रावक श्रेष्ठीजन, सभी आगंतुक अतिथि एवं वीडियो इत्यादि के माध्यम से श्रवण कर रहे सभी श्रावक, सभी को सादर जय जिनेन्द्र, जय दू जुड़ेंदु। धर्म प्रेमी बंधुओं, भव्य जीवों के कल्याण के कारणभूत यह प्रथमा नियोग का श्री पाण्डव पुराण नाम का अभूतपूर्व ग्रंथ श्रीमद् भट्टारक श्री शुभचंद्र आचार्य द्वारा रचित हम सभी के कल्याण मार्ग को प्रशस्त करने के लिए इस लोक में और परलोक में चिर स्थायी सुख प्रदान करने के लिए हम लोग निरंतर इसका पठन पाठन, मनन चिंतन, स्वाध्याय कर रहे हैं। अब तक के प्रसंग में हमने पिछले दिनों यह जाना कि किस प्रकार से राजा व्यास के पुत्र पांडु और धृतराष्ट्र, इनका विवाह हुआ। पांडु का विवाह कुंती से हुआ और माद्री से हुआ। इधर धृतराष्ट्र का विवाह गांधारी से हुआ। कुंती और माद्री दोनों बहनें हैं। गांधारी उन्हीं के परिवार में जन्मी अन्य पुत्री है। पांडु, धृतराष्ट्र और विदुर ये सभी कुरुवंश के राजकुमार हैं, राजा हैं, और उधर कुंती, माद्री, गांधारी हरिवंश के हैं। कुरुवंश में पूर्व में शांतिनाथ, कुंतुनाथ, अरहनाथ जैसे तीर्थंकरों ने जन्म लिया और हरिवंश में समुद्र विजय इत्यादि राजा वसुदेव इनका जन्म हुआ है। अंधक वृष्टि इनके पिता हैं। भविष्य में इसी हरिवंश में नेमिनाथ भगवान जैसे तीर्थंकरों का जन्म होने वाला है। श्री कृष्ण जैसे नारायण का जन्म होने वाला है। कुंती और माद्री के साथ बहुत सुखमय जीवन व्यतीत करते हुए पांडु जी अपना समय व्यतीत कर रहे हैं। इधर इनके पुत्रों की उत्पत्ति हो गई है। माद्री से दो पुत्र नकुल और सहदेव और कुंती से तीन पुत्र युधिष्ठिर, भीम और अर्जुन, जिनका अन्य नाम धनंजय भी कहा गया है। पांडु के पुत्र होने के कारण ये पांचों पांडव कहलाए और उधर धृतराष्ट्र और गांधारी से दुर्योधन इत्यादि एक शतक अर्थात सौ पुत्रों का जन्म हुआ। वे सभी कौरव कहलाए। इनसे पहले चाहे पांडु हैं, धृतराष्ट्र हैं या उनके तीसरे भ्राता विदुर हैं, वे सभी कुरुवंश के कौरव ही कहलाते थे। कालांतर में ये सभी 105 पुत्र गांगेय, भीष्म एवं द्रोणाचार्य के सम्मुख शिक्षा, अध्ययन, धर्म लाभ लेने के लिए, धनुर्विद्या इत्यादि सीखने के लिए ये सभी उपस्थित हुए। बहुत दिनों तक इन्होंने विद्या अर्जन किया। अर्जुन धनुर्विद्या में बहुत महारथी हो गए और भीम मल्लयुद्ध में। युधिष्ठिर सभी विद्याओं में कर्तव्य परायण थे, धीर थे, वीर थे, सबको एक साथ लेकर के चलने वाले थे। उधर दुर्योधन इत्यादि भी बहुत वीर बन गए, सभी को बहुत सारा बल, शौर्य इत्यादि अपने गुरुओं की कृपा से और पुण्य जन्म, पुण्य कर्म से प्राप्त हुआ। एक दिन राजा पांडु अपनी दूसरी पत्नी माद्री के साथ वन में भ्रमण करने के लिए गए। वहां पर उन्होंने वन का अभूतपूर्व सौंदर्य देख करके बहुत आनंद हुआ। माद्री ने और पांडु जी ने वहां पर वन में ही काम क्रीड़ा इत्यादि मनोरम अन्य अन्य बहुत सारे कार्य किए। वहीं पर जब पांडु जी उस वन का आनंद लेते हुए अपनी पत्नी के साथ में आनंदित थे, तभी उन्होंने एक हिरन और एक हिरणी को काम क्रीड़ा करते हुए देखा। अचानक से मन में ऐसे ही एक विकार आ गया कि चलो इनको छेड़ते हैं, परेशान करते हैं। हिरन और हिरनी अपने आप में मस्त, किसी को परेशान नहीं करने वाले, जंगल में घास फूस पेड़ पौधे पत्ते खा के अपना जीवन यापन करने वाले, उन्होंने किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा। शाकाहारी, किसी दूसरे पशु को अन्यथा नुकसान नहीं पहुंचाने वाले ऐसे हिरन और हिरनी को अकारण ही छेड़ने का भाव पांडु के मन में आ गया। बहुत सारे बड़े लोगों को भी हमने देखा है, बचपन में तो साधारण रहता है बच्चों को कि खाली पीली जाते हुए बंदर देखा पत्थर मार दिया, कुत्ता देखा पत्थर मार दिया, गाय इत्यादि देखी डंडा मार दिया। तो ये पूर्व जन्मों के भी संस्कार रहते हैं और अपना मनोरंजन के कारण से हम ऐसा सोचते कि चलो ये हमारा क्या बिगाड़ेगा, मनोरंजन हो जाएगा थोड़ी देर का। पक्षी देखा ईंट मार दी, गुलेल मिलती है तो गुलेल से ईंट लगा करके निशाना लगा दिया।
बाकी और भी बहुत सारे मनोरंजन के खेल होते हैं बच्चों के लिए, जरूरी नहीं है कि पर पीड़ादायक ही आप खेल बनाओ। बच्चे कागज का हवाई जहाज बनाकर भी उड़ाते हैं, उसमें किसी का नुकसान नहीं है, कम से कम कागज की नाव बना करके बहा दी पानी में, है? बॉल लेकर के खेल लिए। तो कम से कम ऐसे खेलकूद करने में, ऐसी क्रीड़ा में जहां किसी दूसरे जीव की हिंसा ना हो, तब तक तो थोड़ा बहुत जायज है। परंतु यहां पांडु जी ने अपने मनोरंजन मात्र के लिए अचानक से उस हिरण को छेड़ने के लिए, जब वह हिरणी के साथ में काम कीड़ा में था, तो उस समय उसने उसी वक्त क्या किया, अपना तीर कमान निकाला और उस हिरण पे टाइम पास की दृष्टि से ऐसे ही चला दिया। उसे उस समय आभास नहीं रहा कि मैंने खेल खेल में ये क्या कर दिया। इधर वो तीर जाकर के उस हिरन को लग गया और थोड़ी ही देर में उस बेचारे हिरन की लीला समाप्त हो गई, वह मृत्यु को प्राप्त हो गया। रक्त उसका बह निकला, तड़प तड़प कर उसने अपनी जान दे दी। तभी अचानक से आकाशवाणी हुई, उसके हृदय के उद्गार उद्वेलित हो गए कि मैंने हाय ये क्या कर डाला, मेरा ये उद्देश्य तो नहीं था, परंतु अब तो कर दिया, कर्मों का फल तो भुगतना पड़ेगा। कहीं ना कहीं भाव में ऐसा आया होगा, तभी हाथों से तीर कमान उठाया होगा और लक्ष्य करके उस हिरण पे चलाया होगा। अब पछता कर क्या होगा जब खेत को चिड़िया ने चुग लिया। जब कार्य हो चुका है तब वह वापस नहीं आ सकता। वाणी से निकले हुए शब्द और कमान से निकला हुआ तीर कभी वापस आते हैं क्या? नहीं आते। एक बार बंदूक से निकल के गोली निकल गई तो सामने किसी ना किसी को घायल करेगी ही, कहीं ना कहीं जाएगी। ऐसे ही तीर जाकर के हिरन को लग गया। अब यहां पर आकाशवाणी हो रही है, उस पांडु को धिक्कार रही है कि यहां इस मूक प्राणी ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था, तुम्हारे जैसे न्यायप्रिय शासक जिनको सारी प्रजा, सारे मूक पशु पक्षी, पूरा के पूरा जिस स्थान के भी आप राजा हो, वह सब अपना मानते हैं, रक्षक मानते हैं। और जब रक्षक ही भक्षक बन जाएगा तो फिर इस प्रजा का, इन पशु पक्षियों का, इन सब का क्या होगा? तुम्हारा तो उत्तरदायित्व था कि कोई दूसरे लोग अगर ये गलत काम कर रहे हैं, उनको रोकना, न्याय करना, सजा देना, और तुमने खुद ही अपने हाथों से ऐसा कर दिया। तो बाकी के लोग जितने भी प्रजा के हैं, तुम्हारे सैनिक इत्यादि हैं, वह तो सब राजा का अनुसरण ही करते हैं कि जैसे राजा कर रहा है, ठीक कर रहा होगा, हम भी वही काम करेंगे। तो फिर तो यहाँ से सारे की सारे मूक पशु सभी मृत्यु को प्राप्त हो जाएँगे। क्या तुम भूल गए कि तुम्हारी कुल की परंपरा क्या रही है? तुम्हारे कुल में आदिनाथ भगवान के समय से राजा जयकुमार, उनके बाद इतने सारे केवली भगवान, अरिहंत भगवान बने हैं। विष्णु कुमार जैसे मुनि तुम्हारे कुल में जन्मे हैं और उसके बाद तीन तीन तीर्थंकर हस्तिनापुर से कल्याण को प्राप्त हुए। वह तीनों तीर्थंकर तीर्थंकर के साथ कामदेव और चक्रवर्ती भी रहे। तुमने अपने सारे कुल की मर्यादा को, सारे यशो कीर्ति को धूल में मिटा दिया। आज तक इस कुल में कभी भी कैसा भी अवसर आया हो, लेकिन ऐसा सुनने में नहीं आया कि इस कुल के परंपरा में किसी भी राजा महाराजा राजकुमार ने किसी मूक पशु का वध किया हो, मांसाहार का सेवन किया हो, किसी भी पर पुरुष को, पर पशु को पीड़ा पहुंचाई किसी भी प्रयास। ऐसा उस आकाशवाणी के द्वारा उस पांडु को तरह तरह से धिक्कारा गया। जब एक छोटी सी चींटी हल्का सा डंक मार देती है तो इस देह में कितनी पीड़ा होती है, और यहाँ तो तुमने पूरा इतना बड़ा तीर लगा करके उस हिरन की लीलाई समाप्त कर दी। तो तुम्हें उसके कष्ट का भान नहीं हुआ, आभास नहीं हुआ, ऐसा कैसे हो सकता है? तुम तो इतने धर्मपरायण, लोगों को प्रवचन देने वाले, लोगों को धर्म सिखाने वाले, अहिंसामयी धर्म के आराधक, अरिहंतों के उपासक, और तुमसे ऐसी गलती कैसे हो गई? ऐसा क्या कमी रह गई तुम्हारी शिक्षा में, तुम्हारे संस्कारों में, कि तुमने खेल खेल में एक मूक हिरन का जंगल में अकारण ही वध कर डाला। इस प्रकार से वह आकाशवाणी उसको धिक्कार रही है, उसके हृदय से बहुत गिलानी हो रही है कि हाय मैंने ये क्या कर दिया।
अब आगे हम आज के अध्याय में पढ़ेंगे कि इसका पांडु जी को क्या फल प्राप्त होता है और कैसे कैसे अब तक जो उनका सुखमय जीवन चल रहा था, अचानक से इस कारण से अब क्या होने वाला है। पहले भी आपको बताया है, हमेशा एक जैसी विषय वस्तु इस संसार में कभी किसी के साथ नहीं रहती है। कभी सुख आते हैं तो कभी दुख आते हैं, कभी दुख आते हैं तो कभी सुख आते हैं। सुख भी हमेशा अगर बने रहें तो किसी को ज़्यादा दिन तक बर्दाश्त नहीं होते हैं। इसीलिए दुख क्यों नहीं आए, इसीलिए वह कुछ ना कुछ नई नई चीज़ें सोचता रहता है और नए नए काम जबरदस्ती करता है, जिस कारण से उसको फिर से दुख आ जाते हैं। अच्छा खासा थोड़े में, कम परिग्रह में, कम इच्छाओं में वह सुखी होता है, फिर अचानक से अपनी इच्छाओं को बढ़ा लेता है, अपने परिग्रह को बढ़ा लेता है, अपने आसपास ऐसे आडंबर रचा लेता है जिससे कि उसके लक्ष्य को पूरा करने में फिर वह स्वयं अपने ही कर्मों से फिर से दुखी हो जाता है। फिर उनको प्राप्त करता है, फिर थोड़ी देर के लिए खुश हो जाता है, फिर वो अपने लक्ष्य को बदल देता है, फिर दुखी हो जाता है। तो इसीलिए संसार में हमेशा दुख बने रहते हैं। सतत सुख चाहिए तो समता रूपी परिणामों को धारण करना ही पड़ेगा। समस्त प्रकार से राग द्वेष के परिणामों को छोड़ना पड़ेगा। ममता रूपी, वात्सल्य रूपी जितने भी मोहनीय कर्म हैं उनका समूल नाश करना पड़ेगा। और जैसे ही इन मोहनीय कर्मों का नाश हो जाएगा, अरिहंत अवस्था प्राप्त हो जाएगी। उसके बाद चिर स्थायी सुख, अनंत सुख केवल ज्ञान के रूप में, केवल लक्ष्मी के रूप में प्राप्त हो जाएगा। उससे पहले तो कभी भी किसी भी संसारी जीव को सुख प्राप्त नहीं होता है। परंतु सुख के लिए अभ्यास करने हेतु सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चारित्र का उदाहरण करके मुनि महाराज उस परम सुख को प्राप्त करने के लिए उस मार्ग में, उस समीचीन मार्ग में निरंतर उस पथ पर अग्रसर हो जाते हैं। तो यहां पर भी हम आगे देखेंगे कि पांडु का अब जो सुख था, उसके बच्चे इतने होनहार हो गए थे, पांच पांडव इतने बलशाली शौर्यवीर हो चुके थे, तो उसका सुख समाप्त होने वाला है या नहीं होने वाला है। सभी लोग हाथ जोड़ेंगे, मंगलाचरण करेंगे और आगे का स्वाध्याय मिलकर के करेंगे। मंगलम भगवान वीरो, मंगलम गौतमो गड़ी, मंगलम कुंद कुंदाध्यो, जैन धर्मोस्तु मंगलम। सर्वमंगल मांगल्यम सर्व कल्याणकारकम, प्रधानम सर्वधर्माणाम जैनम जयतु शासनम, जैनम जयतु शासनम, जैनम जयतु शासनम। सर्वे श्रोतारः सावधानतया शृण्वन्तु। सभी श्रोतागण सावधान होकर के आगे का स्वाध्याय सुनेंगे।
तुम क्या यह नहीं जानते कि हिंसा महापाप है? अभी आकाशवाणी ही चल रही है, दोनों तरह से हो सकती है। जरूरी नहीं है कि हमें आसमान से कोई आवाज आए। अगर हमने कोई कार्य कर दिया है तो जो हमारे हृदय से उद्गार आ रहे हैं, आत्मग्लानि हो रही है या कुछ भी मन में विचार आ रहे हैं, उसको भी वर्तमान पर्याय की दृष्टि से आप मान सकते हैं कि आकाश से किसी ने कहा है, है ना। भगवान की वाणी है, देवों की वाणी है, देव वाणी है। कुछ भी हमसे कार्य हुआ है उचित या अनुचित, उसके लिए अगर कोई विचार आ रहा है तो उसी को आप वर्तमान पर्याय में मान लीजिए कि भाई आकाश से आवाज आ रही है, उसके अनुरूप कार्य करना है। कहते हैं ना कि अपने दिल की आवाज सुननी चाहिए, है? दिलो दिमाग साथ साथ लेकर के चलना चाहिए। कई बार दिमाग से जो कार्य किया गया है वह सही नहीं होता है, और कई बार दिल से ज्यादा कोई कार्य कर दिया भावों में आकर के वह सही नहीं होता है। इसलिए क्या बोला, दिलो दिमाग दोनों का सामंजस्य बिठा करके कार्य करना चाहिए। कई बार दिल में कोई काम आया कि मैं इसके साथ गलत कर दूं या मैं इसके साथ अच्छा कर दूं, और दिमाग में आया कि नहीं भाई इसके मुझे ये भविष्य में परिणाम भुगतने पड़ सकते, तो बैलेंस करके चलना चाहिए। समझ रहे? तो यहां पर उसके दिल में आया छेड़ने के लिए, लेकिन दिमाग में नहीं आया कि इसके आगे क्या दुष्परिणाम होंगे, तो इसलिए उसने जल्दबाजी में वह गलत कार्य कर लिया। हो जाता है ना, दिल दे बैठते हैं ना शादी से पहले लोग, तो बाद में दिक्कत आती है जब परिवार के लोग विरोध करते हैं, गलत लोगों को दिल दे देते हैं, दिमाग नहीं लगाते, गणना नहीं कर पाते कि इसका आगे क्या दुष्परिणाम हो सकता है। तो ऐसे ही यहां पर आकाशवाणी होकर अब उसको धिक्कार रही है कि तुम क्या यह नहीं जानते कि हिंसा महापाप है। समझाया उसे जाए जिसको कुछ नहीं पता हो। ये तो राजा है, इसके बच्चे इतने बड़े बड़े हो गए कि अर्जुन कितना महाप्रतापी बन चुका है, जगत में प्रसिद्धि को प्राप्त कर चुका है। तुम इस उम्र में आकर के ऐसा कार्य कर रहे हो, इतने बड़े राजा जो सारे लोगों को श्लोकों का पाठ कराते हैं, दुर्जन लोगों को सजा देते हैं, तो वो है अगर गलत कार्य करेंगे तो फिर बाकी लोगों का क्या होगा। हम लोग अगर कोई पाप करें, कोई गलत काम करें, उसके लिए अलग सजा है। और अगर कोई न्यायाधीश है, कोई जज अगर वही गलत काम कर दे तो उसको कम सजा मिलेगी या ज्यादा मिलेगी, बताओ।
बताओ, ज्यादा मिलती है, है ना। वो बात अलग है कि उसकी दूसरे न्यायाधीशों से जान पहचान निकल जाए, क्योंकि उस समाज में वो रह रहे हैं, वो बात अलग है, लेकिन जो सजा का प्रावधान है वो उसके लिए ज्यादा है, उसी सेम अपराध के लिए। 18 वर्ष से कम आयु का कोई बच्चा है, उसने वही अपराध किया, उसके लिए कम सजा है, और जैसे ही 18 का एक मापदंड रख दिया वर्तमान पर्याय की दृष्टि से, तो उसके लिए अधिक सजा है। क्यों? क्योंकि 18 वर्ष से अधिक का व्यक्ति बालिग हो गया और उससे पहले का नाबालिग, मेजर नहीं है, तो यह कहा गया कि भाई चलो अभी पढ़ रहा है, अभी इसने कानून नहीं पढ़ा होगा, इसलिए भूलवश ये कार्य कर दिया होगा, अधिकतम 3 साल की सजा कर दी। और बड़े वाले को जिंदगी भर फांसी भी हो सकती है, मृत्यु दंड भी हो सकता है, आजीवन कारावास भी हो सकता है उसी सजा में। क्योंकि एक मान लिया कानून के मापदंडों में कि भाई जरूरी नहीं है इसको शिक्षा प्राप्त हुई होगी या अनुभव हुआ होगा, 18 तक मान लिया कि इसने कहीं ना कहीं चाहे अंगूठा छाप भी हो, कभी स्कूल विद्यालय नहीं भी गया हो, तब भी एक मान लिया गया कि भाई कहीं ना कहीं से इतनी उम्र तक तो इसने अनुभव प्राप्त कर लिया होगा कि इस जुर्म की क्या सजा होती है। कहीं मारेगा पीटेगा, कोई गलत काम करेगा तो इसकी सजा ये होगी, कहीं से तो सुन लिया होगा और उसके बाद भी इसने वह गलत काम किया है तो उसको सजा पूरी मिलेगी, कम नहीं मिलेगी, चाहे वो कितने भी बहाने लगा दे। तो यहां पर भी उस पांडु को धिक्कारा जा रहा है कि क्या तुम्हें पता नहीं है कि हिंसा करना महापाप होता है, इसलिए हिंसा कभी नहीं करनी चाहिए। हिंसा से सुख की आशा करना दुराशा मात्र है। अगर परजीवों के प्रति, चाहे वह मनुष्य गति के जीव हों, चाहे तिर्यंच गति के जीव हों, उनके प्रति अगर हिंसा करोगे और उससे सोचोगे कि हाँ बड़ा खुशी मिलेगी, तो ये दुराशा है, सही आशा नहीं है, बुरी आशा है। जो लोग मांस खाते हुए सोचते हैं कि बड़ा आनंद आ रहा है, यह उनकी दुराशा है, क्योंकि इसमें पर जीवों के प्रति कितनी हिंसा हुई है, उस मुर्गे के प्रति, उस बकरे के प्रति या अन्य जीवों के प्रति जिनको मार करके खा रहे हैं, आनंद ले रहे हैं, आहा हा कितना अच्छा लग रहा है। बलि देते समय या मारते समय किसी भी अन्य कारणों से लग रहा है कि मुझे इससे सुख प्राप्त होगा, इस पशु की बलि से मेरे दुख दूर हो जाएंगे, लेकिन दुख दूर नहीं हो रहे हैं, पहले के दुख और बढ़ रहे हैं और वर्तमान में जो दूसरे पीड़ा, दूसरे जीव को पीड़ा दे रहे हैं उससे दुख अनंत भवों तक और बढ़ेंगे। ये सब मन की भ्रांति है और इसी कारण से ये संसारी जीव चतुर्गतियों में भ्रमण कर रहे हैं। अगर सारे की सारे लोग शाकाहारी बन जाएँगे, दूसरे जीवों को कष्ट देना बंद कर देंगे, तो फिर अगले जन्म में इतने सारे पशु मिलेंगे ही नहीं, सारे की सारे मोक्ष चले जाएँगे। समझ रहे हो? ना कोई नरक में मिलेगा, ना कोई त्रियंच में मिलेगा, अगर सारे की सारे अच्छे बन जाएँगे तो। तो जितने भी वर्तमान में त्रियंच गति के जीव हैं, जितने भी जो एक इंद्रिय, दो इंद्रिय, तीन इंद्रिय, चार इंद्रिय में भटक रहे हैं, वे सभी पिछले जन्मों में मनुष्य रह चुके हैं, न जाने कितनी बार। और किस कारण से वो उस पर्याय में है? क्योंकि उन्होंने जैसे कार्य आज वो मनुष्य कर रहे हैं, दूसरे पशुओं को मार रहे हैं, खा रहे हैं, मनोरंजन के लिए हिंसा कर रहे हैं, ऐसे ही उन्होंने करी थी। तो ऐसे ही संसार चल रहा है, उस चैन में हम घूम करके हम पहुँच जाएँगे। अभी हम आनंद ले रहे हैं। तो यहाँ पर भी पांडु जी के लिए समझाया जा रहा है कि क्या आपको पता नहीं है कि दूसरे जीवों को हिंसा करने से सुख की आकांक्षा करना निराशा ही है, इससे हमेशा दुख ही प्राप्त होता है। दुख में वा, ये सब दुख ही है, इनसे कभी भी सुख की प्राप्ति नहीं हो सकती है। जो व्यक्ति हिंसा को ही धर्म मानते हैं वे गहन अंधकार में हैं। एकमात्र जिन दर्शन प्रथमानुयोग के ग्रंथों में वर्णन आता है कि अहिंसामयी धर्म ही सर्वोच्च धर्म है, अहिंसा परमो धर्म है। बाकी चाहे कहीं कहीं आप किसी भी अन्य मत में, अन्य दर्शन में ले लेंगे, इतना कठोरता से अहिंसा के बारे में कहीं किसी अन्य दर्शन में प्रवचन इत्यादि नहीं दिए गए हैं। जहाँ कहीं भी ऐसा प्रसंग आता है, बहुत ही विस्तार पूर्वक आचार्य महाराज हम लोगों की आत्मा को जगाने के लिए, उद्वेलित करने के लिए, आंदोलित करने के लिए कि अहिंसा रूप अगर आप अपने जीवन को पालन कर लो तो इसी जन्म में आपका कल्याण हो सकता है। इतना सुख प्राप्त होगा, इतना सुख प्राप्त होगा कि उसकी आप स्वप्न में भी कल्पना नहीं कर सकते। ध्यान क्या रखना है? कृत, कारित, अनुमोदना, तीनों प्रकार से अहिंसा को धारण करना है। मन में भी विचार नहीं करना है कि मेरे विचार मात्र से भी किसी दूसरे जीव के प्रति हिंसा हो। भाव हिंसा को भी बहुत प्रमुख स्थान दिया गया है। आपने दूसरे जीवों को मारा या नहीं मारा, बहुत बात की बात है। आपने उसको कष्ट देने का, आपने उसके बारे में बुरा भला सोचने का भी मन में भी विचार कर लिया, वह भी हिंसा की श्रेणी में ही आता है। तो यहाँ तो पांडु ने साक्षात कर दिया, एक हिरण का अकारण वध कर दिया है।
ऐसे व्यक्तियों को धिक्कारा है जो व्यक्ति हिंसा को धर्म मानते हैं। इसका मतलब क्या है? पशु हिंसा करना, पशुओं की बलि देना, उससे हमें धर्म की प्राप्ति हो रही है, यही सच्चा धर्म है। इससे हमें मुक्ति मिलेगी, इससे हमें जन्नत मिलेगी, इससे हमें कल्याण मिलेगा। पशुओं को हवन करके हमें बलि दे देना अनेक अनेकों धर्म में, ऐसा नहीं किसी एक ही धर्म में, बहुत धर्मों में आया है। वो क्यों आया? क्योंकि विद्वानों ने अपने मन के विचार उसमें बीच-बीच में डाल दिए। जैसे विष्णु कुमार मुनि का उदाहरण आता है, ऐसे ही एक अन्य राजा का भी उदाहरण आता है। उनके समय में पर्वत और नारद नाम के मित्र हुआ करते थे। तो वहां का उदाहरण आता है कि अज नाम से पूछा गया कि भाई हवन इत्यादि में, पूजा इत्यादि में क्या चढ़ाते हो? तो उसने कह दिया अज। अब अज का अर्थ बाकी लोगों ने बाद में ले लिया, क्योंकि ये राजा था, वो मित्र के मोह के कारण से उसने उसको हाँ कर दी कि हाँ अज का मतलब बकरा, जबकि अज का पर्यायवाची धान भी था। यानी कि भाई जैसे हम मंदिर में चावल चढ़ाते हैं तो सूखा धान भी चढ़ा सकते हैं हवन में। तो वहां से प्रथा चल गई। उसके बाद उस सत्यवादी राजा को नीचे नरक में जाना पड़ा। क्यों? मित्र के मोह के कारण कि मित्र जो कह रहा है चलो हाँ में मिला देते हैं। मित्र उसके लिए बोल रहा है, दो लोगों में बहस हो गई पर्वत नारद। तो तब से प्रथा चल गई वेदों में कि भाई बकरे की बलि दे दो, कोई दिक्कत नहीं है, उन्होंने भी तो दी थी। जाओ शमशान, शमशान पे जाकर के इंसानों की बलि दे दो, बच्चों की बलि दे दो। तो लोगों ने दो अर्थ लगा लिए कि उन्होंने ऐसे भी कहा था और दूसरे वाले तो सस्ते वाले हैं जी, जैसे बोल देते हैं ना तुम लोग तो घास फूस खाते हो, शाकाहारी लोग, हम लोग हृष्ट पुष्ट हैं, हम लोग मांस खाते हैं। तो ऐसे ही बढ़िया जानवरों की बलि दोगे तो अच्छा है, जल्दी सुख मिलेगा। अरे ये तो घास फूस की बलि दे रहे हो, तो इसमें क्या है। तो ये प्रथा शुरू हो गई। तो ऐसे अन्य अन्य बहुत मतों में लोगों ने शब्दों का अनर्थ कर दिया, जबकि धर्म तो एक ही था जो प्रारंभ से अनादिकाल से है। क्या धर्म है? अहिंसा परमो धर्म, केवली पर्णत्तो धम्मो मंगलम। मंगल क्या है? जो केवली भगवान द्वारा उपदिष्ट धर्म है वही धर्म है, उसके अलावा कोई दूसरा धर्म नहीं है। वही धर्म है जो सर्वत्र कल्याणकारी है।
केवली पड़तो धम्मो मंगलम। आता है ना? धम्मो शरणम पवज्जामी। उसी उसी धर्म की शरण में मैं जाता हूँ, मैं प्राप्त करता हूँ। लोक में केवली पड़तो धम्मो लोकोत्तमो, यही उत्तम है जो स्वयं भगवान ने धर्म कहा है। भगवान कौन सा धर्म कह रहे हैं? अहिंसामयी धर्म कह रहे हैं। तो यहाँ पर भी आया कि अपने भ्रांतियों को मिटा दो। किसी भी संप्रदाय में आपका जन्म हुआ हो, किसी भी मत को आप मानने वाले हो, आपके माता पिता, आपके सगे संबंधी, आपके अड़ोसे पड़ोसी, कोई भी धर्म को मानते हो, कोई भी मत को मानते हो, अपना विवेक लगाओ। अगर कहीं पर कुछ गलत हो रहा है, अपनी आत्मा से पूछो कि पशु हिंसा में धर्म कैसे हो सकता है? दूसरे जीव को पीड़ा देकर के मैं स्वयं सुख की आकांक्षा कैसे कर सकता हूँ? दूसरे मनुष्य को मार करके, दूसरी स्त्री के साथ गलत व्यवहार करके, दूसरे के बच्चों के साथ मैं गलत व्यवहार करके, दूसरे बड़े बूढ़ों के साथ मैं गलत व्यवहार करके स्वयं के सुख की आकांक्षा मैं कैसे कर सकता हूँ? तो अपना विवेक, अपनी बुद्धि को लगाओ। <coughs> तो यहाँ पर उन लोगों के लिए कहा गया है कि जो व्यक्ति हिंसा को धर्म मानते हैं वे गहन अंधकार में हैं। वे जबरदस्ती के अंधकार में जी रहे हैं, अंधेरे में। रोशनी प्रकाश होते हुए भी उनकी आँखों के सामने अंधेरा छाया हुआ है कि उन्हें लग रहा है कि पशु हिंसा में बड़ा आनंद है, यही हमारा सच्चा धर्म है। कोई हलाल करके मार रहे हैं तो कोई क्या बोलते हैं दूसरा, झटका करके मार रहे हैं। दोनों धर्म मान रहे हैं। कोई गाय को मारने में धर्म मान रहा है तो कोई सुअर को मारने में धर्म मान रहा है, कोई मुर्गे को खाने में धर्म मान रहा है तो कोई बकरे को खाने में धर्म मान रहा है, है ना। अभी जैसे 25 दिसंबर आने वाली है तो कई लोगों के मैसेज आ रहे हैं कि कोई टर्की करके एक जानवर होता, पक्षी होता बहुत बड़ा, उसको मारने में ईसा मसीह को खुश कर रहा है। करोड़ों अरबों की संख्या में 25 दिसंबर को भी क्रिसमस आएगी। विश्व में शतुरमुर्ग जैसा, ईमू जैसा जीव होता है, इतना सुंदर जीव, इतना बड़ा, उसको बहुत सुंदर टर्की बोलते हैं उसको। मतलब मिलियंस और बिलियंस की संख्या में अरबों खरबों मार के खा जाएँगे एक ही दिन में। है? क्या औचित्य है, क्या आनंद मिल रहा है। ईसा मसीह खुश हो रहे उससे। अपने को अंधकार में डुबा रखा है, भगवान को खुश करने के लिए हम इस जानवर को खा रहे हैं। कोई बकरा मार करके भगवान को खुश कर रहा है, कोई मुर्गा मार करके भगवान को खुश कर रहा है, कोई भगवान को शराब चढ़ा करके भगवान को खुश कर रहा है, कुछ नहीं मिला तो है क्या हो रहा है। तो यहाँ पर उनके लिए कटाक्ष किया गया है कि जो अपने विवेक को शून्य कर कर हिंसा में धर्म मान रहे हैं, वे गहन अंधकार में हैं, उनका कोई कुछ रखवाला नहीं है, कोई भगवान नहीं बचा सकता, कोई देव नहीं बचा सकते।
बस भूतों की आराधना करते रहेंगे वो शमशान में जाकर के कि भूत हमें बचा लेंगे। वो भूत भी उन्हें बचा नहीं रहे हैं। जो सोच रहे हैं कि भूतों को शराब पिलाने से और भूतों को मांस खिलाने से हमारा कल्याण हो जाएगा, कुछ नहीं होने वाला। इससे हमेशा दुख ही प्राप्त होता है। एक आगे बहुत अच्छा वाक्य लिखा है आचार्य महाराज ने, जिस प्रकार ध्यान दे करके सुनिएगा, बहुत डिटेल में ये चैप्टर लिखा है इसी चीज को समझाने के लिए कि पांडु ने क्या कर दिया है। हमें प्रथमानुयोग के ग्रंथों से जो पहले के लोगों ने गलतियां कर दी हैं उनको दोबारा गलतियां करके हमें दोहराने की जरूरत नहीं है। पहले भी आपको बताया है कि हमें बड़े लोगों की गलतियों से सीखना है, स्वयं के द्वारा वही गलतियां करके अपने अनुभव से सीखने में उम्र कम पड़ जाएगी, उसके बाद तो सजा मिलेगी ना। तो जो माता पिता से गलती हो गई, जो पूर्व लोगों से गलतियां हो गई, जो पुराने महापुरुषों से या दुष्ट लोगों से गलतियां हो गई, उसका उनको क्या परिणाम मिला, यह पढ़ लें और सीख लें। तो जबरदस्ती वही गलतियां खुद करो, कोई जबरदस्ती है क्या? किसी ने बता दिया कि आगे गड्ढा है, गिर जाओगे, चोट लग जाएगी, तो जबरदस्ती गिर के देखो, फिर चोट लग जाए, दो महीने पड़े रहो, प्लास्टर चढ़ के फिर अगली बार से गड्ढे में नहीं गिरेंगे, अब अनुभव हो गया। दूसरे ने बता दिया तो उस पर विश्वास करो ना कि गड्ढा है, खाई है, गिर जाओगे, नदी है, डूब जाओगे, नहीं मान रहे। तो यहां पर क्यों बताया जा रहा है कि पांडु से गलती हो गई, तो हम लोग सीख लें। जो लोग मांस खा रहे हैं, जो लोग पर जीवों के प्रति पीड़ा दे रहे हैं, हिंसा कर रहे हैं, उनका क्या परिणाम होता है, उससे हमें शिक्षा ग्रहण करनी है। हमें जबरदस्ती वही काम खुद नहीं करना है। और लोगों ने सिगरेट पी, धूम्रपान किया, कैंसर हो गया, दिख रहा है, शराब पीने के बाद पड़ा हुआ है सड़क में, नाले पे दिख रहा है, तो पी के मजे लेकर के क्या करना? हम खुद भी पड़े रहेंगे तभी अनुभव होगा क्या? जब शराब पी करके एक्सीडेंट हो जाएगा, या सिगरेट इतनी पी करके, तंबाकू खा के, गुटखा खा के कैंसर हो जाएगा, खांसते रहोगे, और फिर जब बिल्कुल शरीर ऐसा कंकाल हो जाएगा तभी अनुभव करोगे क्या? दूसरे का देख करके भी तो हो सकता है। तो यहां ग्रंथों में बताया गया है, बहुत डिटेल में सुनिएगा, कि जिस प्रकार से गाय के सींग से दुग्ध निकालना, सींग से कभी दुग्ध निकलता है क्या? तीन काल में संभव है क्या? कहां से निकलेगा दूध? थनों से निकलेगा, स्तनों से निकलेगा, जो विधि है वहीं से निकलेगा, जो स्थान है। जैसे गाय के सींग से दूध निकलना, अग्नि से कमल का उत्पन्न होना, क्या आग में से कमल का फूल निकल सकता है? भयंकर विषपान कर जीवित रहने की आकांक्षा करना है। विष पी लिया, जहर खा लिया खूब सारा भर करके, और सोचो कि वाह टेस्ट कर रहा हूं अपने को। करते हैं ना लोग, शिव जी ने भांग पी थी, पी रहे हैं दवा करके, फिर लोग बोलते शिव जी ने विष पिया था, पियो, शिव जी बनना है ना आपको। नहीं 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 नहीं, वो नहीं पियेंगे।
<laughs> भांग पिएंगे, शराब पिएंगे, क्योंकि भगवान ने पी थी तो भगवान ने और भी काम किए, पियो भाई साहब ना। तो यहां पर क्या कहा, विष पी करके जिंदा रहना, गाय के सींग से दूध निकलना, अंगनी से आग से कमल का खिलना, शंख के मुख से अमृत निकलना। शंख होता है ना, शंख से अमृत निकल सकता है क्या? पाषाण का दूब उगाना, पाषाण पत्थर पर दूब माने घास, पत्थर पे घास निकलना नितांत असंभव है। तीन काल में संभव है क्या? भूत भविष्य वर्तमान में ये सारी बातें। उसी प्रकार हिंसा द्वारा धर्म कामना करना है ना, इसमें यहां पर जैन धर्म में कहीं जैन वर्ड नहीं आता है, ये ध्यान रखना आप। कितने ही आप ग्रंथ उठा करके देख लो, जैन वर्ड तो अभी 20 25 50 सालों से आया है। जैन शब्द तो है ही नहीं कहीं पर, केवल अहिंसा शब्द है। जैन धर्म है ही नहीं, ये तो एक सिद्धांत है, एक मत है, एक दर्शन है कि जो भी जिस भी संप्रदाय में पैदा हुआ हो, कहीं पर भी पशु पक्षी भी ग्रहण कर सकते हैं अहिंसा को। त्रियंच गति के जीव भी इस धर्म को, इस मत को, अहिंसा को ग्रहण करके सीधे देव बन सकते हैं। जीवन चरित्र में हमने पढ़ा था ना पिछले स्वाध्याय में कि कुत्ते का जीव स्वर्ग में कहां देव बन गया, सांप का जीव धड़ेन पद्मावती बन गया, जटायु का जीव गिद्ध पर्याय से सीधे देव बन गया, हजारों मेढक का जीव देव बन गया, कितने सारे, हाथी का जीव, हजारों उदाहरण है, एक नहीं है। कबूतर का जीव जयकुमार बन गया अगले भव में, इसी ग्रंथ में हमने पढ़ा। तो यहां पे कोई जैनी का ठप्पा नहीं लगाना है आपको, क्या करना है, बस अहिंसा को अपनाना है, किसी पर जीवों के प्रति हिंसा नहीं करनी। इसके अलावा कोई नई बात नहीं है, अलग अलग तरीके से समझाया जा रहा है कि क्यों नहीं करनी है, क्योंकि कल्याण करना है अपना, इस संसार के दुखों से निकलना है। यहां पर भी यही कहा कि उसी प्रकार हिंसा द्वारा धर्म की कामना करना एवं सुख की प्राप्ति की इच्छा करना, कि हिंसा करने में आनंद आ रहा है, वाह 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 वाह, स्वयं को हास्यास्पद बनाने के अतिरिक्त कुछ नहीं है। अपने आप का ही मजाक उड़ा रहे हो, फिर भी उड़ा रहे हैं लोग, लाखों करोड़ों की संख्या में बलि दे देते हैं कि दिन में, प्रतिदिन की संख्या में इतने संसार में रेस्टोरेंट चल रहे हैं मांसाहार को परोसने वाले, मतलब गिनती नहीं है, असंख्यात पशु पक्षियों की बलि दी जा रही है, मारा जा रहा है। एक एक कत्ल खाने में, कोई बता रहा था यहां साहिबाबाद में, मुजफ्फरनगर में, मेरठ में, एक एक कत्ल खाने में पंद्रह से बीस हजार भैंसों को एक दिन में काट दिया जाता है। गाय पे तो बैन लग गया है, तो इसलिए भैंसों का दूध निकाल निकाल के सरकार ने स्कीम निकाल दी कि भैंस का दूध निकालो और हमें ला करके कत्ल खाने में बेच दो। भैंस के बच्चे बच्चे को ही बेचो और भैंस को ही बेचो। एक एक दिन में एक एक कत्ल खाना पंद्रह से बीस हजार का टारगेट है। इलेक्ट्रॉनिक कत्ल खाने बन गए मशीनों के अंदर पूरे के पूरे, इतने कष्ट में। तो पूरे विश्व में लगा लीजिए कितने भारी रूप से हिंसा हो रही है। किसके लिए? जीव के स्वाद के लिए, चमड़े के लिए, दूध के लिए उनको पैदा किया जा रहा है, फिर मूर्ख बना करके उनको कत्ल किया जा रहा है। भारतवर्ष में करोड़ों की संख्या में इस समय प्रतिवर्ष भैंसें पैदा होती हैं। जाती कहां है? सब कत्ल खाने। प्रतिदिन करोड़ों भैंसें कट रही हैं। कहां जा रही हैं? दूध के लिए पैदा करके मार्केटिंग कर दी गई, उसके बाद चमड़े के नाम पर और मांस के नाम पर, हड्डियों के नाम पर उनको काट दिया गया। कृत कारित अनुमोदना में हम सभी उसके लिए दोषी हैं जो भी ऐसे पशुओं से प्राप्त वस्तुओं का अपने मनोरंजन के लिए, अपने भोजन के लिए, अपने वस्त्र के लिए, अपने ऊपर पेंट पॉलिश लगाने के लिए जो परीक्षण होते हैं ना कॉस्मेटिक के लिए कि चमकेगा हमारा शकल, और लगा लिया दूसरे की खाल, दूसरे की चर्बी, अपने लिए साबुन बनाने के लिए चर्बी से नहा रहे हैं। बताओ, जितने भी साबुन है सब चर्बी से बन रहे, जितनी भी नेल पॉलिश लिपस्टिक लग रही सब उन भैंसों के खून से बन रही, उनके खुर से बन रहे हैं। जितनी भी आज वर्तमान में चीनी जैसी चीज भी आ रही है, हम बड़े शौक से खा रहे हैं, उसमें उन गायों की हड्डियां मिली हुई हैं। हम सब जान रहे हैं, फिर भी उस चीनी के बिना रह नहीं पा रहे। कहां जाएंगी इतने भैंसों की हड्डियां? सब कत्ल खाने, सब चीनी व्यापारियों को बेच रहे हैं। सारी की सारी शुगर मिल मेरठ मुजफ्फरनगर जाकर के देखिए, कत्ल खानों के अंदर चल रही है सब शुगर मिल। हम जानकर भी हम ऐसी चीनी को नहीं छोड़ पा रहे, गुड़ नहीं खा पा रहे। अरे गुड़ खाओ, क्या दिक्कत है, क्या परेशानी है? पहले भी तो लोग खाते थे। <laughs> हड्डी खा करके हम अपने आप को शाकाहारी कैसे बोल सकते हैं? कुत्ता खाता है हड्डी, हम मनुष्य बोल रहे हैं अपने को शान के साथ। नहीं छोड़ पा रहे कि धोली उसको बस हो गई, चाशनी बन गई, उसकी हड्डी निकल जाएगी क्या? नहीं निकल सकती। हड्डी के पाउडर से उस चीनी को जमाया जाता है। नाम लिख दिया डिब्बे पे, लिखा है चीनी के ऊपर बोन चार। सब अंग्रेजी पढ़ रहे हैं, बोन माने क्या होता है? बोन माने हड्डी। डिब्बे पे लिखा है जो पाउडर डाल रहे हैं।
फिर भी हम लोग अपने आप को पढ़े लिखे बोल रहे हैं। कृत कारित अनुमोदना में हम सब मांसाहारी हो चले हैं। हम ऐसे ऐसे वस्त्रों को पहन रहे हैं, जूते के बिना क्या चमड़े के जूते के बिना हम रह नहीं सकते क्या? कपड़े के जूते पहन नहीं सकते? नहीं, हमें तो चमड़े का ही चाहिए चमकदार। चमड़े की बेल्ट के बिना हम रह नहीं सकते क्या? क्यों नहीं रह सकते? हमें तो चमड़े की चाहिए। पर्स के बिना हम रह नहीं सकते क्या चमड़े के? हमें तो गाय भैंस, एक तरफ हम गायों के लिए भैंसों के लिए आंदोलन करने के लिए तैयार बैठे रहते हैं, एक तरफ उनके मारकर उनके पदार्थों के लिए ज्यादा पैसे देते हैं कि चमड़े का ही चाहिए। तो इन सब में भी दोष है। यहां इस चैप्टर में हमारे ऊपर वर्तमान में कटाक्ष किया गया है कि हम वर्तमान में दूसरों में तो कमियां निकाल रहे हैं, स्वयं हम क्या कृतकारित अनुमोदना में जाने अनजाने में हम क्या काम कर रहे हैं। हमें जानकारी होनी चाहिए कि जो वर्तमान में व्यवहारिक जगत में जो पदार्थ हमारे सामने खाने पीने के लिए, पहनने के लिए, हमारे ओढ़ने के लिए, हमारे मनोरंजन के लिए, जो हमारे ऊपर नेल पॉलिश लगाने के लिए, क्रीम पाउडर लगाने के लिए, साबुन शैम्पू लगाने के लिए जो पदार्थ प्रस्तुत किए जा रहे हैं, वो किस चीज़ के बने हैं। यहाँ तक कि हम जो रोज सुबह सुबह मंजन कर रहे हैं, टूथपेस्ट कर रहे हैं, वो भी हड्डियों के हैं ज्यादातर। लिखा रहता है कि इसमें क्या क्या मिलाया गया है, फ्लोराइड और पता नहीं क्या क्या, सब हड्डी है। फिर भी हम अपने दांतों में लगा रहे हैं उन हड्डियों को, क्या चमका रहे हैं। कैल्शियम की गोली के नाम पर हम हड्डियां ही खा रहे हैं डायरेक्ट। इतनी सारी एलोपैथी की दवाइयां सब जानवरों को मार करके बन रही हैं, हम क्यों नहीं बच सकते उनसे? हम इतना सारा ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं, हम छोटा मोटा आयुर्वेद का, प्राकृतिक चिकित्सा का, हम आहार विज्ञान का ज्ञान क्यों नहीं प्राप्त करना चाह रहे हैं? ना स्कूली शिक्षा में हमें दिया जा रहा है, ना हम उसे लेने का प्रयास कर रहे हैं। इन ग्रंथों से हमें सीखना है और वर्तमान समय के परिप्रेक्ष्य में उसको लगाने का प्रयास करना है। ये नहीं है कि ये तो सब पुरानी बातें हैं, उस समय ऐसा होता होगा। भाई चीजें थोड़ी सी चेंज हो जाती हैं समय के अनुसार। चांदी का वर्क आता है, खूब मिठाइयों पे लगा लगा के हम खा रहे हैं। कौन कौन खाता है? सब खा रहे हैं। काय से बनता है चांदी का वर्क? भैंसों की खाल के अंदर रख के चांदी को कूटा जाता है, बकरे की खाल में, गाय भैंसों की खाल में, उसको पतला करने के लिए उस पर लगा रहता बहुत बार खून अंश। ऐसे मांस की चीजें अपन खा रहे हैं, बड़े शौक से खा रहे हैं। रेशम के कपड़े पहन रहे हैं, कीड़ों से मार मार के बनाए हुए। क्या मिल रहा है? कुछ नहीं। उसके बिना क्या हम कपास के कपड़े क्या चले गए क्या? ये हथकरघा की धोती इतनी सुंदर है, क्या दिक्कत है? ठंड से भी बचाएगी, आपके लिए सौंदर्य भी प्रदान करेगी, हर तरीके से आपको कॉटन के कपड़े आपको बहुत अच्छे से आपका शरीर को सुख प्रदान कर सकते हैं। उसके बाद भी पशु पीड़ा से प्राप्त पदार्थों से हमें हर तरीके से जैसा भी अनुभव में आए हमें बचना चाहिए। तो यहाँ पर भी यही आकाशवाणी उसको बता रही है कि जीव हिंसा के द्वारा धर्म को मानना और सुख की प्राप्ति की कामना करना उसी प्रकार है जैसे अंधेरे में तीर चलाना, और ये सब हास्यापद है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। दूसरा जो भी विवेकी होगा वो हंसेगा आपके ऊपर और आप स्वयं भी अपने आप को हास्यापद बनाओगे। ऐसा करके, ऐसा समझकर राजपुरुषों को सर्वत्र समभाव से दया करनी चाहिए। जो राजपुरुष है, यानी कि राजा, राजकुल में जन्म लेने वाले क्षत्रिय लोग हैं, वे हर प्रकार से दया करें। उनको तो दया की प्रतिमूर्ति होना चाहिए। और हे पांडु, तूने ये क्या कर डाला? दया से ही सुख प्राप्त होता है। हम्म, दया से क्या प्राप्त होता है? कल भी बताया था ना, चींटियों को आटा डालने से चींटियों का तो भला होगा नहीं होगा तो वो तो वैसे भी खा लेंगी कुछ ना कुछ, लेकिन आपका जरूर भला हो जाएगा। इतने से आटे से आपने हजारों चींटियों का पेट भर दिया है? जरा सी सी आपने बाजरा, एक मुट्ठी बाजरा डाला तो कम से कम 20-25 कबूतर उसमें पेट भर के चले गए। कितना आपको दुआ दे करके जाएंगे। किसी पिछले कर्मों से आज वो कबूतर हैं, क्या दिक्कत है? आज तो वो आपको उस पर्याय में भी दुआ दे रहे हैं। आप अपने आगे के कर्म सुधारिए जिससे कि आपको ऐसी दुर्गति में न जाना पड़े। दया से ही सुख प्राप्त होता है, दया के ही अवलंबन से मनुष्य भव सागर को उत्तीर्ण कर सकता है। कितने अच्छे अच्छे स्लोगन हैं, रोज आप लोग सोशल मीडिया पर डालते रहते हो ना एक एक लाइन के, तो इनको चरित्र में अमल करें, उसके बाद डालें इन सूत्रों को। दया से ही सुख प्राप्त होता है और दया के ही अवलंबन से, यानी कि दया अगर आपके मन में है, विचारों में है, आपकी आत्मा में है, तो मनुष्य भव सागर से उत्तीर्ण हो सकता है। उत्तीर्ण माने पास हो सकता है, पार हो सकता है। भवसागर माने चतुर्गतियों के जो दुख हैं, ये दया ही एक दिन आपको क्या बना देगी? आपको प्रभु श्री राम बना देगी। दया है? राम कहो या मरा कहो, मरा मरा कहते कहते एक दिन आदमी राम बन जाता है। दया करते करते एक दिन आदमी अरिहंत बन जाता है और उसको लोग याद करते हैं। दया का विपरीत क्या है? याद। कैसे याद करेंगे आपको? आप किसको याद कर रहे हो? मैंने आपको बताया, आप अपने चार पूर्वजों से ज्यादा का कोई नाम बता सकता है? यहां जितने लोग बैठे हैं, चार पीढ़ी से पहले का बता सकते हो कोई भी? हमें भी नहीं पता। पता है संकल्प जी? भगवान राम का नाम पता है? बताओ आप लोग, भगवान राम का नाम पता है? कितने हजारों पीढ़ी पहले चले गए। भगवान आदिनाथ का नाम पता है? महावीर का नाम पता है? पता है ना? बुद्ध का नाम पता है?
अपनी चार पीढ़ी का नाम नहीं पता। उनका नाम क्यों पता है? क्योंकि उन्होंने दया करी। तो इसलिए उनको आज भी हम लोग याद कर रहे हैं, उनका नाम कभी भी मिटता नहीं, अमिट रहता है। जो लोग दया करते हैं, हजारों लाखों करोड़ों वर्षों तक दया करने वाले का नाम अमिट बन जाता है, क्योंकि वह याद किया जाता है। इसीलिए तो बनाया उसका विपरीत याद। दया करोगे तो संसार में अनादिकाल तक याद किए जाओगे, है ना। तो इस प्रकार से यहां पर क्या कहा कि दया से ही सुख प्राप्त होता है। दया के अवलंबन से, उसके आलिंगन से इस भव सागर से कोई भी मनुष्य गति का जीव उत्तीर्ण कर सकता है। ऐसी आकाशवाणी को सुनकर, अब इतनी देर से जैसे हम आपको प्रवचन दे रहे हैं यहाँ बैठ करके, हो सकता है बहुत लोग परेशान हो गए हो कि एक ही बात को क्यों सौ बार बोल रहे हैं, क्योंकि हृदय पे चोट पड़नी चाहिए। जब तक हृदय उद्वेलित नहीं होगा तब तक कोई भी निर्णय नहीं लिया जाता है। तो यहां पर भी उस आकाशवाणी ने उसको झकझोर करके रख दिया, पांडु को हिला करके रख दिया। उसको सुनकर पांडु इन राजसी भोगों से एवं दैहिक विलासों से विरक्त हो गए। इधर तो कितना गंभीर अपनी माद्री के साथ में मदोन्मत्त पागल हुआ जा रहा था, और इधर एक गलती, अब उसके पास कोई ऑप्शन नहीं, उसे समझ में आ गया। सारे की सारे ग्रंथ जो उसने बचपन से लेके जवानी तक और बुढ़ापे तक पढ़े, बच्चों को सिखाए, सारे सामने आ गए। कर्मों का फल, कर्म सिद्धांत सब छप गए आंखों के सामने। हाय गए काम से, अब तो नरक इतने सागर के लिए जाना पड़ जाएगा, सब सामने आ गए, उससे बचना है, क्या करो। क्या हुआ एक मिनट में? ऐसे भी प्रसंग आते हैं, देखो। कहां तो खेल खेल में पशु को मार दिया और कहां विरक्त हो गया। आकाशवाणी को सुनते ही अंदर से जो हृदय के उद्गार आए, सारे की सारे राजसी भोगों से और दैहिक विलासों से विरक्त हो गया। अब उसके अंदर वैराग्य के भाव उमड़ आए, कर्मों का फल सुन करके कि मैंने ये क्या कांड कर दिया। ऐसी आकाशवाणी सुनकर वह विरक्त हो गए। वह विचारने लगा, कामाभिभूत होकर विद्वान तक पाप की ओर क्यों अग्रसर होते हैं। ये काम पीड़ा ऐसी पीड़ा है, चारों प्रकार के जो ग्रस्त व्यक्ति के साथ <clears throat> चार प्रकार के सिद्धांत बताए हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, पुरुषार्थ जो बताए हैं। तो उनमें जो काम पीड़ा है उसमें बड़े-बड़े विद्वान लोग भी अनर्थ कर डालते हैं, ध्यान ही नहीं रहता। पाप करने से तो आत्मा की दुर्गति निश्चित है। अब आकाशवाणी हुई थी, उसके बाद अब वो सोच रहा है पाप तो कर दिया बेटा, अब जो मेरी आत्मा है शरीर तो यहीं रह जाएगा, आत्मा जाएगी कहीं ना कहीं, कष्ट तो मेरी आत्मा को ही मिलेगा, मुझे ही मिलेगा, मैं, मैं, मैं मतलब आत्मा, आत्मा माने मैं, ये बाहरी शरीर तो यहीं रह जाना है। तो अब तो दुर्गति निश्चित है, पक्का है। मैं भी कैसा मूढ़ हूं कि सुख की तो कामना करता हूं, पर निष्प्रयोजन ही निस्सहाय प्राणियों के वध में प्रवृत्त रहता हूं। मेरी बुद्धि को क्या हो गया, इतना मूर्ख, इतना अविवेकी, इतना मूढ़ हो गया कि अपने सुख की तो कामना हर समय 24 घंटे लगी रहती है, और मैंने ये बिना किसी प्रयोजन के निस्सहाय, जिनकी कोई सहायता करने वाला नहीं था, ऐसे प्राणियों के वध में प्रवृत्त रहता हूं। मैंने ऐसे ही हिरन को मार दिया। इससे मेरा क्या भला होगा? क्या इससे हमारे उद्देश्यों की सिद्धि हो सकती है? क्या इससे मुझे कल्याण प्राप्त होगा, सुख प्राप्त होगा? कदापि नहीं, नहीं होगा। जिस राज्य में जीव वध का पाप होता है उस राज्य की प्राप्ति से भी क्या लाभ? मेरे कारण से इस राज्य में जीव के ऊपर वध हो गया, ऐसे सोचते थे राजा महाराजा। एक, एक जानवर को भी गलती से मार दिया मनोरंजन में अचानक से, तो राज्य छोड़ने के लिए तैयार बैठे हैं आत्मग्लानि में। और अब तो रोज खिला लो, दोनों टाइम है, ऐसे पकड़ पकड़ करके खाते हैं। कई बार देखते हैं अपन कई चित्रों में और इधर उधर कितना आनंद ले रहे हैं, एक तरफ शराब, एक तरफ मुर्गा, दूसरे जानवर है। जिस राज्य में जीव वध का पाप हो जाता है उस राज्य की प्राप्ति से क्या लाभ? मुझे ऐसा राज्य नहीं चाहिए। संसार में जो जो दुख हैं वे सब विषयों को बढ़ाने वाले हैं। जितने भी दुख और सुख संसार में हैं उनसे विषय वासनाएं बढ़ती ही बढ़ती हैं, अतः उनसे पृथक ही रहना चाहिए, अब उनसे दूर रहना चाहिए। हमारी आत्मा ने न जाने कितनी बार राज्याधिकार को चाहा है एवं उसके लिए लालायित रही है। न जाने कितनी बार मैं राजा बन चुका है ना। राजा कह रहा है पिछले कितने भवों में मेरी आत्मा ने कितनी बार इस राज्य पद को चाहा, लालायित रही।
क्या कोई बुद्धिमान अपने ही उच्छिष्ट को पुनः ग्रहण करना चाहता है? अरे अब उसे याद आ रहे हैं सारे ग्रंथ जो पढ़ता होगा ना पहले। उच्छिष्ट माने जो थूक दिया हो, जो छोड़ दिया हो, जिसको त्याग दिया हो। क्या कोई अपना हुआ थूका कोई खाता है? अपनी रोटी मुंह में डाली, एक बार बाहर निकल गई, क्या दोबारा खाने का मन करेगा? जब तक वो अच्छी दिख रही है, दाल लगाई सब्जी लगाई, तब तक अच्छी लगेगी। कोई खाता है? मनुष्य खाता है? दूसरे का झूठा, दूसरे का उच्छिष्ट खा लेता है मनुष्य? नहीं खाता। पक्का सोच करके बताना है। हाँ बताओ, हाँ बताओ। दूसरे के मुंह का निकला हुआ। चलो, शहद कौन कौन खाता है? है? शहद का पर्यायवाची होता है वमन, उच्छिष्ट, थूक, है ना? जब ये यही तो यहां पे आया है, किस प्रकार से पर पीड़ा को देकर के हम क्या क्या कांड कर रहे हैं। कई लोगों ने तो शहद को औषधि बना दिया। थूक है, वमन है। एक बूंद शहद में, उसके सेवन में सात गांव के जीवों का आपने दहन कर दिया, इतना पाप लगता है। तो लगा लीजिए कितने जन्म नरक में जाने पड़ेंगे शहद खा करके। क्या उसके बिना काम नहीं चल सकता? गुड़ खा लो, खजूर खा लो, आम खा लो, क्या वो मीठे नहीं है? है किशमिश खा लो, छुआरा खा लो, न जाने कितने मीठे फल हैं, लेकिन नहीं, किसी ने कहीं पर जैसे वो अज को बकरा डाल दिया, ऐसे ही किसी ने शहद डाल दिया, वो चली आ रही है प्रथा औषधि के रूप में। दूसरे का थूक औषधि कैसे बन सकता है? उसके अंदर अनंत जीवों का वास होता है एक बूंद में। इतने त्रस का एक जीव होते हैं, इतने जीव होते हैं, दिख नहीं रहे। अरिहंत भगवान की वाणी में आया तीन मकार, मधु सबसे पहले लिया, मांस और मदिरा, तीन मकार तो कंफर्म है, छूने भी नहीं चाहिए, इतना ज्यादा दोष है मधु के अंदर। कितने छोटे छोटे, अब चींटी ने मान लो चींटी का जरा सा सा भोजन था, आप उसको खा गए। एक तरफ तो कोई चींटी को आटा धान में दे रहा है और एक तरफ आपने इतना सारा चींटी का आटा ले लिया, कितनी असंख्यात चींटी मार दी। आपने इतना सारा शहद ले लिया, कितनी असंख्यात आपने हजारों मधुमक्खियों को मार डाला। उनका भोजन है, उनका तरीका है, उनका घर है। मकड़ी के जाल बनाए, आप जाल खा जाओगे क्या? उसको मारोगे ना।
अननेसेसरी उसका जाल आपने नष्ट कर दिया। मच्छर, मक्खी, भ्रमर कुछ बिगाड़ रहे हैं क्या किसी का? मधुमक्खी किसी का कुछ बिगाड़ रहे हैं क्या? परेशान करोगे, छत्ता तोड़ोगे तो काटेगी आकर के। वो बेचारा अपना पुष्पों से लेकर के रस इकट्ठा करती है, अपने जो भी उसके बच्चे हैं परिवार के, उनके लिए इकट्ठा कर रही है। उसने आपके लिए इकट्ठा किया है क्या शायद आपके टेस्ट के लिए, चाय में डालने के लिए? उसे क्या मालूम कि तुम क्या करोगे उसका, कि नहाओगे उस शहद से, कि सुबह से शाम तक उसको खाते रहोगे रोज बेफिजूल में। वो अपने लिए उसका जीवन है, वो छत्ता बना रही है। प्रकृति में एक जीव है, उसका योगदान है इस पर्यावरण में, इस वनस्पति में, इस प्रकृति में। हमने उसको नष्ट कर दिया। बहुत बड़ा अभक्ष बोला गया है। पहले भी आपको बताया, तीन मकार का सर्वदा त्याग करना चाहिए। कई ग्रंथों में जैसे रत्नगण श्रावकाचार में माखन को भी चौथा मकार स्पष्ट कहा गया है सूत्रों में। मक्खन भी, मधु, मांस, मदरा और माखन। मक्खन भी बिल्कुल सर्वदा अभक्ष है, उसमें भी एक बूंद में अनंत त्रस का एक जीवों की उत्पत्ति हो जाती है। केवल घी को इसलिए नहीं कहा गया क्योंकि अगर उस मक्खन से आपने तुरंत मक्खन बनाया, और गाय का ही होना चाहिए, भैंस का कदापि नहीं होना चाहिए, और बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आप ही की गाय होनी चाहिए, उसका बच्चे को भी आप अच्छे से रखो, परिवार के बहुत सारी शर्तों के साथ अगर आपने गाय का थोड़ा सा दूध निकाला है, उसका अगर मक्खन बना करके तुरंत चौबीस घंटे के अंदर अगर घी बना लिया है, तब तो अभक्ष्य नहीं है, अन्यथा वो भी अभक्ष्य है, आप उसको भी सेवन नहीं कर सकते। और दूध भी जो प्राप्त किया है, अगर 48 मिनट के अंदर उसको उबालकर प्रासुक नहीं किया है तो वह दूध भी अभक्ष्य है। 48 मिनट के अंदर गाय के थन से निकलने के बाद, और वो भी ऐसी गाय जो हमेशा खुश हो, उसको जबरदस्ती इंजेक्शन से नहीं निकाला गया हो, उसको ब्रीडिंग करके बच्चे नहीं पैदा किए गए हों, स्वाभाविक तरीके से उसके बच्चे इत्यादि हुए हों, बच्चे को पर्याप्त दूध मिला हो, थोड़ा बहुत अंश अगर मिल गया, वो भी औषधि के रूप में ले सकते हो। ऐसे चाय बनाने के लिए, पनीर बनाने के लिए, मिठाइयाँ बनाने के लिए, खोआ बनाने के लिए, पिज़्ज़ा पे डालने के लिए, प्रतिदिन आधा आधा लीटर घी खाने के लिए, उसके लिए नहीं है, है ना। एक लीटर घी बनाने के लिए कम से कम नहीं तो पचास लीटर दूध चाहिए, इतना जरा सी सी मलाई निकलती है। और एक दिन में गाय दो ढाई लीटर देती है, जिसमें से नाइन्टी परसेंट तो बच्चे को भी चाहिए ना उसके। तो औषधि के रूप में जरा सा सा लोगे तो बात अलग है। चाय के नशे के लिए कि सर में दर्द हो जाएगा, नहीं नशा करेंगे तो, ये सब मूर्ख बनाने की बातें हैं, स्वयं को भी और अन्यों को भी। <clears throat> कि हमें तो जी नशा हो गया है, यही चीज शराब पीने वाले बोलते हैं, क्या फर्क है कि शराब नहीं पिएंगे तो सर में दर्द हो जाएगा, किडनी फेल हो जाएगी नहीं पिएंगे जिस दिन। सिगरेट वाला सिगरेट के लिए बोलता है कि सिगरेट नहीं पीऊंगा तो बेचैनी आएगी, सर दर्द हो जाएगा। गुटके वाला गुटके के लिए बोलता है, ड्रग्स लगाते हैं इंजेक्शन से, वो ड्रग्स के लिए बोलता है। तो कोई फर्क नहीं है, सब में निकोटिन, सब में मादक पदार्थ है, उनका नशा है, तो उनसे हमें बचना चाहिए। यहां पर भी जो पांडु जी हैं अब इन विषय वासनाओं से दूर हट रहे हैं, जो गलती हो गई तो अब क्या कर सकते हैं, क्या कोई बुद्धिमान, अब आप समझ जाइएगा, अपने ही उच्छिष्ट को पुनः ग्रहण करना चाहता है, लेकिन जो लोग शहद खाते हैं वो लोग स्वयं को, स्वयं अपने विवेक से समझें। हम कुछ कहीं यहाँ पे किसी का त्याग नहीं करा रहे हैं हम कि हम यहाँ नियम दिलवा रहे होते। हमारा काम है भाई पढ़ना बताना, जिसका विवेक हो अपने तप त्याग संयम के हिसाब से अपने आप नियम ले, कोई जबरदस्ती नहीं है। जिसको जैसा जो समझ में आए, जिसको शराब पीनी है वो पिए, जिसको मांस खाना है मांस खाए। अब यहां बताने का काम है कि भाई उसका परिणाम उसको क्या मिलेगा अगले भवों में। हाँ, कि भाई खाओ खूब बढ़िया से, विकल्प आपके पास नहीं है, आप मरे जा रहे हो उस शहद के बिना, उस मांस के बिना, उन हड्डियों के बिना, तो खाओ, बाद में देखी जाएगी। अगर झूठ लिखा है तो झूठ होगा इन किताबों में, सच लिखा है तो अगले जन्म में पता चल जाएगा। <laughs> क्या दिक्कत है? खुद अपने अनुभव से जैसे गड्ढे में गिर के अनुभव करते हो तब अनुभव कर लेना, हाँ पिताजी ने सही बताया था, गड्ढे में गिरोगे तो चोट लगेगी, तब पता चल जाएगा ये पिताजी हैं, ये माताजी हैं, सरस्वती माता है, जिनवाणी है, तब याद करोगे यार उस टाइम मान लेते, <laughs> सच कही थी। प्रथमानुयोग के ग्रंथ में, पद्म पुराण में, प्रद्युम्न चरित्र में, पांडव पुराण में मान लेते, नहीं माने जिद्द में, ठीक है भैया। अब अगलों को बोलोगे कि हाँ बेटा तू मान जा, मैंने भी नहीं माना था। सत्य ही है, विषय वासनाओं का उपभोग चाहे जितना किया जाए उससे संतोष प्राप्त नहीं होगा। क्या कहा? विषय वासनाओं का उपभोग कितना भी कर लो उससे संतोष प्राप्त नहीं हो सकता, और इच्छाएं बढ़ती चली जाएंगी। एक टारगेट पूरा हुआ, और नया, और नया, और नया, और बढ़ेगा, असंतोष बढ़ेगा, इच्छाएं में प्रवृत्ति बढ़ेगी। भला देह से देह का घर्षण घिसना कहां तक आनंददायक हो सकता है। शरीर पुद्गल ही पुद्गल है। एक स्त्री और पुरुष, चाहे कोई भी अलग अलग पर्याय में, चाहे पशु पक्षी, शरीर से शरीर का घिस रहा है, आत्मा तो अंदर अलग है, वो तो किसी को टच कर ही नहीं सकती है। शरीर से शरीर का घिसना अच्छा लग रहा है। हम अपने भी शरीर से क्या करते हैं गर्मी पैदा करने के लिए, लग रहा है हमें कि अच्छा लग रहा है, हैं? ऐसे ही संबंध बनाने के लिए शरीर से शरीर ही तो घिस रहा है, पुद्गल से पुद्गल, पत्थर से पत्थर।
तो उसमें कहाँ तक जायज़ है, कहाँ तक बुद्धिमानी है, इस प्रकार से ये आनंददायक कदापि नहीं हो सकता। वैसे उसके मन में विचार आ रहे हैं, क्या आ रहा है, वैराग्य आ रहा है। तो धीरे धीरे करके अब पांडु जी एक गलती के बाद अपनी गलती को सुधार रहे हैं। आपकी कक्षा का समय हो रहा है, आप इन विचारों पे जरूर थोड़ी देर चिंतन कीजिएगा कि किस प्रकार से हमें अपने जीवन को अहिंसामयी बनाना है। हमें हर प्रकार से जिस भी मत संप्रदाय को आप मानने वाले हो उसी को मानते रहें, कोई दिक्कत नहीं है। बस केवल एक थोड़ा सा काम कर लीजिए कि आप पशुओं के प्रति, अन्य मनुष्यों के प्रति, अन्य जीवों के प्रति हिंसा के भाव अगर मन में कभी भी आ रहे हैं, कोई भी ऐसा कृतकारित अनुमोदना से भाव कर रहे हैं, कार्य कर रहे हैं, उसको अभी तक नहीं रोका है तो तुरंत रोकने का प्रयास कीजिए, अभ्यास कीजिए। धीरे धीरे करके सभी लोगों का कल्याण हो, सभी को मोक्ष लक्ष्मी प्राप्त हो, सभी का भविष्य उत्तम बने, ऐसी मंगल कामना है। जय बोलिए महावीर भगवान की जय, बोलिए अनंतानंत सिद्ध परमेष्टि भगवानों की जय, बोलिए आचार्य भगवान श्री शांति सागर जी महान मुनिराज की जय, बोलिए इस युग के प्रथमाचार्य आचार्य भगवान शांति सागर जी महान मुनिराज की। आज आप लोगों को सूचना दे देते हैं, शिखर जी जो अपना शाश्वत तीर्थ है, सम्मेद शिखर बिहार में, झारखंड में, वहाँ की सरकार ने कुछ गलत निर्णय ले लिए हैं। ऐसे शाश्वत तीर्थ जहाँ से इतने भगवानों को मोक्ष की प्राप्ति हुई, कई भगवानों के वहाँ पर कल्याणक हुए, अनंतानंत वहाँ से ऐसे क्षेत्र से बहुत सारे तीर्थंकर बने, केवली भगवान बने, ऐसे क्षेत्र को टूरिस्ट प्लेस बना दिया गया है। पिकनिक स्पॉट बनाने की अधिसूचना वहाँ की सरकार ने जारी कर दी है कि वहाँ जाकर के लोग शराब पिएं, रेस्टोरेंट खोलें, दुकान खोलें, म्यूजिक पार्टी करें, तो बहुत सारा टूरिस्ट प्लेस बना देगी कि यहाँ पर अब पब्लिक जाए। पब्लिक तो अभी भी जा सकती है, कोई मनाही नहीं है, परंतु धर्म क्षेत्र में जब पब्लिक जाती है तो अलग माहौल होता है, और एक पिकनिक वाले में जाती है तो अलग माहौल होता है। तो ऐसे उसका विरोध करने के लिए आज रामलीला मैदान में पूरे देश भर से बहुत सारे लोग अपना विरोध प्रदर्शन करने के लिए एकत्रित हो रहे हैं। तो हमारी संस्था से भी संकल्प भैया जी और काफ़ी सारे लोग अभी थोड़ी देर में यहाँ से जाने वाले हैं। हम लोग वहाँ पर अधिसूचना वहाँ पर देंगे और अपना विरोध प्रदर्शन करेंगे। जल्द से जल्द भारत सरकार और राज्य सरकार इस निर्णय को वापस ले। धर्म के क्षेत्र में धर्म के हिसाब से आप जाइए, उसको चाहे आप टूरिस्ट प्लेस मानिए, कोई दिक्कत थोड़ी है, लेकिन वहाँ जाकर करके शराब पीना, ये सब चीज़ें बहुत गलत, मांस खाना, ये सब चीज़ों का विरोध अवश्य होना चाहिए। हम सभी को अपने धर्म तीर्थ क्षेत्रों की रक्षा करने के लिए आगे आना चाहिए। जय बोलिए महावीर भगवान की जय। अब कुछ लोग आकर के जिनवाणी की।